हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Nokia C31 Android mobile phone में आप जो है ring vibration सेटिंग को आप डिसेबल कैसे कर सकते हैं, यानी ऑफ कैसे कर सकते हैं, ठीक है। और ये ring vibration सेटिंग जो है डिसेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज आपको ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज को ओपन कर लीजिए अपने फ़ोन में। सेटिंग पेज में आपको है ना नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा ये एक्सेसिबिलिटी का। एक्सेसिबिलिटी पे सिलेक्ट करना है। अब आपको एक्सेसिबिलिटी के इस पेज में आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा ये vibration एंड हैप्टिक स्ट्रेंथ का, ठीक है। इसे आपको सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको जो है ना ये vibration एंड हैप्टिक स्ट्रेंथ के इस पेज में आपको ring vibration का ऑप्शन मिल जाएगा, इसे आपको सिलेक्ट करना है। अब ये ring vibration का लास्ट पेज आ जाएगा, इसमें आपको है ना ये सेकंड ऑप्शन सेलेक्ट करना है ऑफ का। ऑफ पे सिलेक्ट करेंगे ना तो ऑफ के सामने वाले सर्कल पे टिक मार्क लग जाएगा इस तरीके से। ये आपकी ring vibration सेटिंग इस तरीके से डिसेबल हो जाएगी, ठीक है। अब ये ring vibration सेटिंग जो है ना डिसेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करेगी ये मैं आपको समझा देता हूँ। आपके मोबाइल फ़ोन पे अगर कोई भी इनकमिंग कॉल आएगा ना तो आपका मोबाइल फ़ोन वाइब्रेट नहीं करेगा, सिर्फ आपका फ़ोन रिंग करेगा लेकिन वाइब्रेट नहीं करेगा, ठीक है। तो ये सेटिंग जो है ना ring vibration सेटिंग डिसेबल करने के बाद कुछ इस तरीके से काम करेगी आपके Nokia C31 Android mobile phone में, ठीक है। अब मैं आपको ये ring vibration सेटिंग को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ आपके फ़ोन में। इसके लिए आपको करना क्या है, फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग का ऑप्शन सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है ring vibration, ठीक है। जो सेटिंग का नेम है ना वो आपको यहाँ पे टाइप कर देना है इस तरीके से, तो आपको नीचे ये ऑप्शन शो होगा ring vibration का, ठीक है। यहाँ पर आपको है ना एक बात का ध्यान रखना है, जब भी आप सर्च बार में सेटिंग का नेम आप टाइप करते हैं ना तो यहाँ पर आपको है ना स्पेलिंग मिस्टेक नहीं करनी है। अगर आप स्पेलिंग मिस्टेक करेंगे ना तो आपको नीचे ये ऑप्शन दिखाई नहीं देगा, मतलब शो नहीं होगा, ठीक है। इस बात बात का ध्यान रखना है कि स्पेलिंग मिस्टेक नहीं करनी है, ठीक है। तो चलिए वीडियो को आगे कंटिन्यू करते हैं। जब ये ऑप्शन नीचे की साइड में शो हो जाता है ना ring vibration, इसे आपको सिलेक्ट करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फोन आपको है ना डायरेक्टली इस सेटिंग पेज में लेकर आ जाएगा और इस सेटिंग को हाईलाइट करेगा। तो ये मैंने आपको एक शॉर्टकट तरीका भी बता दिया इस सेटिंग को ढूंढने का आपके मोबाइल फ़ोन में।